नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UKSSSC GUIDE में। मेरा नाम है आशीष रौतेला और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ जो अभी रिसेंटली कनिष्ठ सहायक परीक्षा हुई थी 2022, आ, उसका रिज़ल्ट आया है। तो उसके रिज़ल्ट आने के बाद उसमें लगभग पाँच गुना बच्चों को टाइपिंग के लिए सेलेक्ट किया गया है। तो टाइपिंग जो रहने वाली है तो किस तरीके से टाइपिंग होगी, इंग्लिश की टाइपिंग है, हिंदी की है, अभी एक चीज़ आ रही है कि एक कंप्यूटर टेस्ट होगा, वो भी होगा, तो किस किस के लिए है वो, किस किस के लिए नहीं होगा। और इससे संबंधित जो कुछ डाउट्स हैं, मैंने एक पोल किया था और उसमें मैंने कहा था कि अगर आपको इससे संबंधित कोई भी डाउट है तो आप वहाँ पे वो क्वेश्चन कर देना, उसके बाद मैं उनके आंसर यहाँ पे दे दूँगा। तो वैसे तो कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में आपको वो जो सारे आपके डाउट्स हैं आ, उनका सोल्यूशन मिल जाए, वो डाउट्स दूर हो जाए। और अगर इसके बाद भी अगर कुछ रह जाता है तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हो, ये जो मैं पीडीएफ के फॉर्म में ये यहाँ पे है, ये कनिष्ठ सहायक परीक्षा 2022 का विज्ञापन है ये, ठीक है। तो हम इसी के अकॉर्डिंग करेंगे, क्योंकि देखो बहुत सारे बोल लोग बोलते हैं यहाँ से बताए वहाँ से बताए, लेकिन जो एग्जैक्ट जो डिटेल्स होती है, जो जानकारी होती है, वो इसी में होती है। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं उन्हीं को पढ़ूंगा, बाकी चीज़ों को नहीं पढ़ूंगा। तो सबसे पहले देखो क्या है लिखा हुआ है कि जिन विभागों में विज्ञापित पदों की अनिवार्य अर्हता में टंकण परीक्षा के लिए हिंदी में 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति का प्रावधान उल्लेखित नहीं है, उन विभागों के पदों हेतु भी हिंदी टंकण में 4000 की डिप्रेशन की प्रति घंटा की गति होगी। यानी कि अगर आपको टाइपिंग करनी है तो हिंदी में, ठीक है, किसमें, हिंदी में आपकी जो स्पीड होनी चाहिए ना वो 4000 के डी पी एच होनी चाहिए, ठीक है, मतलब की डिप्रेशन पर सेकंड। तो हिंदी में जो स्पीड होनी चाहिए वो 4000 होनी चाहिए, और हिंदी की ये सबके लिए कंपलसरी है, ठीक है। और बोला गया है कि जिसमें अगर ऐसा उल्लेखित नहीं है ना कि हिंदी के बारे में, तो उसमें मतलब 4000 की डिप्रेशन उसको हम मान लें कि इतनी होनी चाहिए। उसके बाद लिखा हुआ है कि जिन विभागों के विज्ञापित पदों हेतु तो अंग्रेजी टंकण में न्यूनतम गति का उल्लेख नहीं है, उनमें अंग्रेजी टंकण के लिए 8000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति निर्धारित है। तो हिंदी में कितनी है, हिंदी में है 4000 की डिप्रेशन और इंग्लिश में है कितनी, 8000 की डिप्रेशन। लेकिन फ़र्क है, फ़र्क क्या है, अंग्रेजी टंकण की परीक्षा क्या है, वैकल्पिक है। तो अंग्रेजी जो इंग्लिश जो टाइपिंग होगी वो ऑप्शनल है, वो कंपलसरी नहीं है। लेकिन कुछ कुछ ऐसी पोस्टें हैं जिनमें इंग्लिश भी कंपलसरी है और हिंदी भी कंपलसरी है, तो वो हम आगे देख लेंगे कि वो कौन कौन सी पोस्टें हैं। फिर यहाँ पे देखो अगला लिखा हुआ है कि लिखित परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों से ही विभागवार वरीयता कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा से पूर्व ऑनलाइन ली जाएगी। तो इसमें ये चीज़ बोल रहा है कि अगर आप लोगों में से किसी ने क्या किया हो कि 746।
जो कनिष्ठ सहायक का पेपर हुआ था, जिसके कि कुछ टाइम पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, तो उसमें UKSSSC ने क्या किया था कि जो वरीयता सूची है, यानी कि जो प्रेफरेंस भरे जाते हैं, वो उन्होंने क्या किया था, टाइपिंग के बाद जब डीवी हुआ था उस टाइम पे मांगे थे। लेकिन यहाँ पे लोक सेवा आयोग क्या कर रहा है, ये बोल रहा है कि हिंदी टंकण परीक्षा से पूर्व, यानी कि आपकी टाइपिंग से पहले ही क्या हो जाएगा, वो आपसे पोस्ट की जो है वो प्रेफरेंस मांग लेगा। इसके लिए वो एक अलग लिंक जारी करेगा जहाँ पे कि प्रेफरेंस आपको भरनी होगी। तो अभी तो नहीं आया है वो लिंक शायद, तो वो आ, कुछ दिनों में शायद से आ जाए। फिर उसके बाद देखो कि विभागवार वरीयता ऑनलाइन भरने के पश्चात इसमें किसी भी प्रकार का संशोधन संबंधी अनुरोध किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि माने बात आपने प्रेफरेंस डाली वन टू थ्री फोर फाइव, तो आपने कोई मतलब यहाँ पे अलग अलग पोस्ट डाली, तो कहने का मतलब है कि आपने गलती से जो आपकी पहली प्रेफरेंस है उस पर कोई बेकार वाली पोस्ट डाल दी और आपको बाद में याद आया और आपको चाहिए जो चौथी नंबर की प्रेफरेंस है वो पहली चाहिए, तो आप उसके बारे में अनुरोध करोगे कि सर ये गलती से हो गया, इसको चेंज करो, तो ये बोल रहे हैं कि वो नहीं होगा। तो इसलिए सोच समझ के आपको क्या करना है, प्रेफरेंस भरना है। फिर पॉइंट नंबर नौ क्या है, जिन पदों हेतु कंप्यूटर पर न्यूनतम अंग्रेजी टंकण गति, कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान, परीक्षा, कंप्यूटर अनुप्रयोग का व्यवहारिक ज्ञान, कंप्यूटर प्रचालन की जानकारी, एमएस ऑफिस का ज्ञान आवश्यक है, उन पदों हेतु ऐसे अभ्यर्थी जो उपरोक्त अर्हता से संबंधित परीक्षा उत्तीर्ण नहीं करेंगे, अंतिम चयन हेतु संबंधित पद के लिए विचारित नहीं किए जाएंगे। तो कहने का मतलब यहाँ पे ये बोलना चाह रहा है कि कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिनमें हिंदी टाइपिंग तो चाहिए ही, ठीक है, मतलब टाइपिंग वगैरह हिंदी और इंग्लिश तो चाहिए, उसके अलावा आपको क्या करना है, कंप्यूटर की नॉलेज का एक टेस्ट होगा, ठीक है, तो उसमें भी क्वालिफाई करना आवश्यक है। तो यहाँ पे क्या करना है कि उसके बेस पे मेरिट नहीं लगेंगी, बस उसको क्वालिफाई करना है। और अगर कोई उस मतलब उस चीज़ को क्वालिफाई नहीं कर पाएगा तो वो उस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होगा। तो इसमें यह है, तो यहाँ पे ध्यान क्या रख लेना कि कुछ बच्चे बोल रहे थे कि सर कि सब में होगा, सब में नहीं होगा, सारी पोस्टों के लिए नहीं है ये, ये कुछ कुछ पोस्टों के लिए है, ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रख लेना। बाकी ये बस इतना था। अभी हम आगे देखते हैं किस किस में कौन कौन सी पोस्टें हैं और आ, क्या बोलते हैं कि उसके लिए क्या क्या मांगा गया है। तो जैसे नंबर एक है कि शहरी विकास निदेशालय उत्तराखंड देहरादून, तो ये वाली जो पोस्ट है इसमें आप देख लेना कि किस कैटेगरी में कितनी पोस्टें हैं, मैं उनको यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो फिर लंबी हो जाएगी, आप पढ़ लेना। बस इसमें आ, बस इस वीडियो में मैं टाइपिंग से संबंधित चीज़ें ही बताऊँगा। तो जैसे जो ये वाली पोस्ट है इसमें क्या है कि कंप्यूटर में हिंदी टंकण में चार हज़ार की की डिप्रेशन गति आवश्यक है, यानी कि इसमें सिर्फ हिंदी की टाइपिंग चाहिए, इसमें इंग्लिश की टाइपिंग भी नहीं चाहिए और इसमें आपका वो कंप्यूटर जो टेस्ट होता है ना वो भी नहीं चाहिए। तो ये है सिर्फ हिंदी की टाइपिंग, और हिंदी की टाइपिंग सबके लिए कंपलसरी है। और जो ये अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएँ होती है ना, ये मेन होती है, अधिमान वाली इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है।
अब इसके बाद जैसे कुछ है ये नगर पालिका परिषद वगैरह के देर के, तो जो भी नगर पालिका में जो कनिष्ठ सहायक वगैरह है यानी कि जो जूनियर असिस्टेंट की पोस्टें होंगी, तो ये सबके लिए एक ही प्रकार की जो एलिजिबिलिटी है वो है, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे करके अभी देख रहा हूँ, तो इसको डिटेल से आप लोग खुद देख लेना, क्योंकि एक एक करके मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि सबके लिए सेम है जो ये नगर पालिका वगैरह है। तो इसमें देखो लिखा हुआ है कि पद संख्या दो से चौदह तक के विभागों के पदों हेतु, तो क्या लिखा हुआ कि पद संख्या दो से चौदह तक के विभागों के पदों हेतु क्या है, हिंदी टंकण में चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति आवश्यक है। यानी कि इसमें भी सिर्फ हिंदी आ, मतलब टाइपिंग चाहिए, इसमें भी इंग्लिश टाइपिंग की ज़रूरत नहीं है। अगर आप देना चाहते हो वो दे दो, मतलब वो आप ऑप्शनल है, नहीं भी देना चाहते हो तो कोई कंपलसरी नहीं है वो, ठीक है। उसके बाद ये जो अधिमानी आहर्ता है ये इंपॉर्टेंट नहीं होती है, ये एडिशनल वो होता है। फिर उसके बाद आबकारी विभाग है, तो आबकारी विभाग में क्या है, इसमें जो कनिष्ठ सहायक है उसमें भी क्या है, कम से कम चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की क्या होनी चाहिए, स्पीड होनी चाहिए। देख लो ये लिखा हुआ है। और इसके साथ साथ क्या है, कंप्यूटर अनुप्रयोग का व्यवहारिक ज्ञान, यानी कि जो सौ नंबर का जो कंप्यूटर टेस्ट होगा वो आबकारी के लिए होगा। अगर आपको आबकारी विभाग में कनिष्ठ सहायक की पोस्ट चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, हिंदी में चार हज़ार की डिप्रेशन की गति भी चाहिए और उसके साथ कंप्यूटर टेस्ट भी देना होगा। वो कंप्यूटर टेस्ट है वो सौ नंबर का होगा, ठीक है। और सौ नंबर में से आपको कम से कम चालीस नंबर लाने ज़रूरी है उसको क्वालिफाई करने के लिए। चालीस से ऊपर पचास साठ सत्तर कितने भी आ जाए उसकी कोई वैल्यू नहीं है, बस क्वालिफाई करना उसको ज़रूरी है। अगर आप अगर आपने मतलब हिंदी का टाइपिंग वगैरह तो पास कर ली लेकिन उसको क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आप आबकारी वाली जो पोस्ट है ना वो आपको नहीं मिलेंगी, वो सिर्फ उसी को मिलेंगी जिसने हिंदी की टाइपिंग के साथ साथ कंप्यूटर वाला जो टेस्ट है उसको भी पास किया हो। अब इसके बाद आता है परिवहन विभाग। तो परिवहन विभाग में ये जो है तो इसमें देखते हैं इसमें क्या है, ठीक है। तो ये परिवहन विभाग की अलग अलग पोस्टें हैं, एक संभागीय संवर्ग वाली है, दूसरी है। तो इसके लिए भी लिखा हुआ है कि पद संख्या सोलह सत्रह के विभागों हेतु क्या है, हिंदी टंकण में चार हज़ार की डिप्रेशन की स्पीड चाहिए, यानी कि इसमें भी हिंदी टाइपिंग मांग रखी है। इसके अलावा और देखो इसमें क्या है कि कंप्यूटर में डाटा एंट्री के लिए प्रति घंटा आठ हज़ार की डिप्रेशन से अधिक की विशुद्ध गति, तो लिखा हुआ उक्त सी हेतु कंप्यूटर में डाटा एंट्री के लिए अंग्रेजी में आठ हज़ार। तो ये वाली जो पोस्ट है ना, ये परिवहन विभाग वाली, ये देख लो आप। तो इस परिवहन विभाग वाली पोस्ट में क्या है, हिंदी की टाइपिंग भी है और इंग्लिश की टाइपिंग भी है। तो हिंदी में कितना है, चार हज़ार की डिप्रेशन, और इंग्लिश में कितना है, आठ हज़ार की डिप्रेशन। तो जिस भी स्टूडेंट ये दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों को क्वालिफाई करेगा तो ये वाली पोस्टें सिर्फ उसको मिलेंगी, जो सिर्फ हिंदी को करेगा इंग्लिश को नहीं करेगा क्वालिफाई उसको नहीं मिलेंगी। तो इसमें हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग कंपलसरी है, यानी कि वो क्या है, वो अनिवार्य है।
उसके बाद आता है सिंचाई विभाग में। तो सिंचाई विभाग में क्या मांग रखा है देखते हैं। तो सिंचाई विभाग में है कि हिंदी टंकण में चार हज़ार की की डिप्रेशन प्रति घंटे की गति है। तो इसमें भी सिर्फ वही है, सिंचाई विभाग में भी आपको सिर्फ हिंदी की टाइपिंग चाहिए, इंग्लिश की टाइपिंग और कंप्यूटर टेस्ट की ज़रूरत नहीं है। फिर है अर्थ एवं संख्या विभाग, तो इसमें देखते हैं इसमें क्या है। इसमें भी वही है कि चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा हिंदी टाइपिंग। कहने का मतलब यह है कि हिंदी की टाइपिंग तो सबके लिए अनिवार्य है, हिंदी की टाइपिंग आपको आनी ही आनी चाहिए, ठीक है। बाकी इसमें सिर्फ हिंदी है। अल्पसंख्यक कल्याण विभाग में क्या है, इसमें देखते हैं, इसमें भी सिर्फ हिंदी की टाइपिंग है, चार हज़ार के डी पी एच। फिर है होमगार्ड विभाग, होमगार्ड विभाग मतलब अलग-अलग जनपद के लिए है ये, मतलब तो इसमें क्या है, इसमें है हिंदी में चार हज़ार की डिप्रेशन की गति होनी चाहिए बस। फिर है उत्तराखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जो कि नैनीताल में है, इसमें क्या मांग रखा है, और इसके साथ ही उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति नैनीताल, तो इन दोनों में क्या है, इन दोनों में, और ये देखो एक जिला विधिक सेवा प्राधिकरण, तो ये तीन, तो ये भी जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, जो हाई न्यायालय परिसर वगैरह नैनीताल वगैरह में, तो ये जो विधि से संबंधित है, इन सबका उन्होंने एक ही बार देख रखा है। और नीचे देखते हैं क्या है, तो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए है ये सारा का सारा, तो इसमें मतलब उन्होंने अलग-अलग ना दे करके एक बार में ही बता रखा है। तो वो नीचे देखो यहाँ से है, तो क्या लिखा हुआ, पद संख्या तेईस से इकतालीस तक, तो आप ऊपर देख लेना सीरियल नंबर तेईस से इकतालीस तक क्या है। टंकण न्यूनतम चार हज़ार की की डिप्रेशन गति, यानी कि हिंदी में हिंदी की टाइपिंग और इंग्लिश की टाइपिंग। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखो इंग्लिश टंकण में न्यूनतम चार हज़ार की डिप्रेशन की घंटी, आ, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखो कि अंग्रेजी टंकण में न्यूनतम चार हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इंग्लिश में भी चार हज़ार है, ठीक है, हिंदी में भी चार हज़ार है और इंग्लिश में भी चार हज़ार। अभी तक हम ऊपर तक क्या देखते हुए आ रहे थे कि इंग्लिश में आठ हज़ार की डिप्रेशन मांगा हुआ था, लेकिन ये यहाँ पे ये तेईस से लेकर के इकतालीस तक के जो विभाग है, जो पद हैं, उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों चार हज़ार की डिप्रेशन मांग रखा है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रख लेना। अब क्या है, अब है वाणिज्यिक कर अधिकरण उत्तराखंड देहरादून। तो इसमें क्या है, इसमें हिंदी में चार हज़ार की डिप्रेशन मतलब चार हज़ार के डी पी एच की स्पीड मांग रखी है बस। इसके अलावा आ रहा है आपका क्या, खाद्य आपूर्ति वगैरह से संबंधित जो ये विभाग है इसमें आ रहा है, ठीक है। तो इसमें जो है लिखा हुआ तैंतालीस एवं चवालीस विभागों के लिए, मतलब पद संख्या जो तैंतालीस चवालीस है, इसके लिए क्या है, इसके लिए भी हिंदी में चार हज़ार के डी पी एच की स्पीड होनी चाहिए। फिर इसके बाद देखो उत्तराखंड न्यायिक एवं विधिक अकादमी भवाली नैनीताल, वो जो ऊपर वाली थी वो कुछ और थी और ये कुछ और है, ठीक है। तो इसमें पद तो दो ही हैं। तो इसमें क्या लिखा हुआ, इसमें जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएं है ना, तो वो क्या है, कंप्यूटर परिचालन में कम से कम एक वर्ष का डिप्लोमा। अब आप यहाँ पे बोलोगे चलो ये तो है, एक वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए आपको कंप्यूटर चलाने वगैरह से संबंधित। अब आप बोलोगे यार यहाँ पे तो टाइपिंग वगैरह के बारे में कुछ लिखा हुआ नहीं है, ना हिंदी ना इंग्लिश। तो मैंने क्या कहा, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था ना कि जिस भी पोस्ट में अगर लिखा हुआ नहीं होगा ना, तो उसमें हिंदी में चार हज़ार के डी पी एच की स्पीड हमको अज्यूम करना है कि उसमें भी चार हज़ार के डी पी एच होगा। और इंग्लिश में आठ हज़ार के डी पी एच है, लेकिन इंग्लिश तो वैकल्पिक है, वो अनिवार्य नहीं है। तो आप सिर्फ हिंदी वाले को ही फोकस करना है कि हिंदी वाला चार हज़ार के डी पी एच होगा इसमें। यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि हिंदी में टंकण परीक्षा अनिवार्य है, ठीक है, जो उपरोक्त वाला था उसके लिए। अब है निदेशालय विभागीय लेखा उत्तराखंड, अब इसमें देखते हैं इसमें क्या है। और इसके साथ ही जो पंचायती राज में जो निदेशालय है उसमें हो गया, राजस्व विभाग हो गया, ठीक है, श्रम विभाग हो गया, विशेष भूमि अध्यापित अधिकारी अल्मोड़ा हो गया, कार्यालय जिला आपूर्ति रुद्रप्रयाग वगैरह हो गया, और ये पौड़ी वाला जो है जिला पूर्ति कार्यालय जिला पूर्ति चमोली, तो ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के हैं, तो इनका एक साथ देखते हैं नीचे क्या है, ठीक है। इसके बाद अभियोजन विभाग उत्तराखंड आ गया, सेवा योजन भी आ गया इसमें, नगर एवं ग्राम नियोजन, ग्रामीण निर्माण विभाग, तो ये इन सब का जो है ना इन्होंने एक साथ दे रखा है, ठीक है, अलग अलग ना दे करके एक साथ दे रखा है। तो लो देखो यहाँ से यहाँ तक आ गया। तो पद संख्या छियालीस से लेकर के इकतालीस तक के जो पद है ना, जो विभाग है, उनका यहाँ पे एक साथ दे रखा है। तो क्या है, लिखा हुआ है कि हिंदी में टंकण परीक्षा अनिवार्य है और स्पीड कितनी है, चार हज़ार के डी पी एच की स्पीड हिंदी में। तो ये यहाँ पे ये है, ठीक है। और इसके अलावा बाकी आ, ये रिजर्वेशन से संबंधित है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी तो हम टाइपिंग के ऊपर बात कर रहे हैं। तो इनमें सिर्फ हिंदी की टाइपिंग मांग रखी है। तो बस ये इतनी पोस्टें थी, जो भी पोस्टें हैं उनमें आ, मतलब कितना कितना मांग रखा है ये है। अब इसके बाद मैं आप लोगों के कुछ सवाल थे, मैं उनके जवाब दे देता हूँ। सबसे पहले किसी ने ये पूछा था कि क्या बोलते हैं कि कौन से फॉन्ट पे होगा। देखो जो फॉन्ट होता है वो कृतिदेव में होगा, और कृतिदेव में आ, मतलब कृतिदेव जो है वो टेन या फिर कृतिदेव इलेवन, ठीक है, इन दोनों में से एक में होगा। वैसे कृतिदेव टेन में ही होता है ज़्यादातर, टेन और इलेवन में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ठीक है, इसका फ़र्क है बस ये और ये। मतलब एक में क्या होता है कि अगर हम शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो ये आता है और बिना शिफ्ट के ये आता है, और दूसरे में क्या होता है शिफ्ट के साथ ये आता है और बिना शिफ्ट के ये आता है। तो बस इसका फ़र्क होता है, बाकी किसी चीज़ का फ़र्क नहीं होता है, लगभग सेम है। तो ज़्यादा वो करने की ज़रूरत नहीं है कि टेन पे करना या इलेवन पे करना, अगर आप किसी पे भी कर रहे हो तो आपकी स्पीड को इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो पहली बात हो गई ये। अब दूसरी बात, कुछ लोग बोल रहे थे कि क्या बोलते हैं कि पेपर कब तक होगा। देखो पेपर आयोग, मुझे लगता है कि आयोग अभी एक हफ़्ते के अंदर अंदर जो टाइपिंग वगैरह की जो वो है डेट्स वगैरह है उसको डाल देगा कि कब से होगा। तो ये अभी तक नहीं पता है, तो मैंने कल चेक किया था तो कल तो कुछ आया नहीं था आयोग की वेबसाइट पे, तो ये चीज़ हो गई, ठीक है। लेकिन मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि आप डेट का वेट मत कीजिए, अगर आपको टाइपिंग नहीं आती है तो आप शुरू हो जाइए, दिन में तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटा शुरू हो जाइए। आपको नहीं पता कि आयोग हो सकता है दस दिन का टाइम दे, पंद्रह दिन का, क्योंकि पटवारी में फिजिकल के लिए भी उन्होंने सिर्फ पंद्रह बीस दिन का टाइम दिया था, उससे ज़्यादा नहीं दिया था। तो आप लोग टाइपिंग करना शुरू कर दो अगर आपको ये है कि हाँ भाई हमारी टाइपिंग नहीं है तो। जिन लोगों की टाइपिंग पहले से अच्छी है वो भी थोड़ा प्रैक्टिस वगैरह करना शुरू कर दो, ठीक है, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के जाओगे तो बहुत मतलब दिक्कत हो सकती है वहाँ पे।
तो ये बात हो गई। अब कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि सर की कोचिंग लगाना ज़रूरी है या घर में करना ज़रूरी है। देखो, अगर आपने पहले से कर रखी है तो मुझे लगता है कि अगर आपके पास घर में लैपटॉप वगैरह है तो आप घर में ही कर सकते हो। लेकिन अगर आपने नहीं कर रखी है घर में बिल्कुल भी, तो आप क्या कर सकते हो कि एक महीने के लिए, एक महीने भी नहीं बचा हुआ होगा, मुझे लग रहा है एक महीने से पहले हो जाएगा, तो आप लोग ना कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो। उसमें क्या होता है ना कि उसमें जब कोई हमें दूसरा बताता है ना तो फिर हम अच्छे तरीके से समझ पाते हैं, और वहाँ पे हमारे साथ में बाकी लोग भी रहते हैं टाइपिंग करते हुए, तो हमें ना वो बोरियत सी भी नहीं आती है। वरना घर में ना अकेले करते करते कई बार बोरियत आने लगती है। और टाइपिंग का जब हमारा स्टार्टिंग वाला फेज़ होता है ना, उसमें बहुत बोरियत आती है, मन ही नहीं करता, लगता है कि यार हम क्या कर रहे हैं, मतलब आ, मतलब एक ही चीज़ को दबाई जा रहे हैं, दबाई जा रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज़ होगी, तो उस चीज़ से बचने के लिए आप जा सकते हो। लेकिन अगर आपका ऐसा है कि कोई है ही नहीं आसपास कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह, मतलब जो टाइपिंग करवाते हो, या आप गांव में रहते हैं, तो तब आप इसको खुद से भी कर सकते हो, ठीक है। नेट पे बहुत ज़्यादा वीडियोज़ वगैरह हैं यूट्यूब वगैरह पे, जिसमें ये बताते हैं कि किस तरीके से टाइपिंग करनी है, क्या करनी है। और उसके अगर अलावा आपके पास नहीं भी है वो वीडियोज़, और अगर आपको ये चाहिए कि इसके संबंध में मुझसे कुछ पूछना है, या प्रैक्टिस जो एक्सरसाइज होती है ना, इसमें एक्सरसाइज वन में क्या करना, दूसरे में, तो वो अगर एक्सरसाइज चाहिए या वो चाहिए तो वो मैं आपको दे दूंगा, मुझे टेलीग्राम पे या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। तो दोस्तों जो आपके क्वेश्चन थे लगभग लगभग मैंने आंसर दे दिए उनके। और फॉन्ट वाला वही है, कृतिदेव टेन या कृतिदेव इलेवन पे, दोनों में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, ठीक है। UKSSSC कृतिदेव टेन में कराता था, लेकिन UKPSC का मेरे को आ, पता नहीं है क्योंकि मैंने वहाँ पे टाइपिंग दी नहीं है अभी तक। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरा बात ये है कि टाइम का मैं बता चुका हूँ कि मतलब एक महीने का टाइम है आपके पास, मैक्सिमम एक महीने का टाइम, एक महीने से पहले पहले करवा देंगे जहाँ तक मुझे लगता है, जितना मतलब मुझे जानकारी है। तीसरी बात ये हो गई, खुद से कर सकते हो, लेकिन सजेशन मैं दूंगा कि बाहर चले जाओ अगर आपको बिल्कुल भी नहीं आता है। हाँ, अगर आपने पहले थोड़ा बहुत कर रखी है और आपको आइडिया है कि हाँ कौन सा फिंगर कहाँ पे जाता है, कैसे करता है, तो आप घर में भी कर सकते हो। इसके अलावा ये चीज़ें हो गई। और कौन से सॉफ्टवेयर पे होगा ये चीज़ पूछ रहे हैं, तो यार सॉफ्टवेयर का मेरे को आइडिया नहीं है कि कौन से सॉफ्टवेयर पे होगा, बट हाँ अगर आप घर में करना चाहते हो तो आपके लिए मैं एक सॉफ्टवेयर बता दूँ। सॉफ्टवेयर का नाम है सोमना करके, ठीक है, S O M N A A, Somna typing करके आता है। और जो ये सोमना टाइपिंग है ये बिल्कुल फ्री है। बाकी टाइपिंग वगैरह में ना बहुत दिक्कतें हैं, उसमें थोड़ा कुछ टाइम तक फ्री करते हैं, फिर बाद में वो बोल देते हैं कि लिमिट कर देते हैं कि दो मिनट से ज़्यादा आप टाइप नहीं कर पाओगे। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, तो इसमें पाँच मिनट, दस मिनट, दो मिनट अलग अलग टाइमिंग है। और ये सोमना जो टाइपिंग है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में करवाता है, ठीक है। तो ये जो है इसको आप नेट से डाउनलोड कर दीजिएगा। तो सॉफ्टवेयर भी मैं आपको बता चुका हूँ। और अगर कुछ चीज़ें छूट गई होंगी, क्योंकि कई बार होता है ना सारी चीज़ें दिमाग में नहीं रहती, अगर कुछ पॉइंट छूट गए होंगे या इससे संबंधित या इसके अलावा और कोई आपके डाउट्स होंगे तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, ठीक है, मैं वहाँ पे उनका जवाब दे दूँगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।